यदि हम जनार्दन मिश्र की बात करें जो पिछले दो बार से हमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो उनमें कोई बुराई, कोई कमी है नहीं। अब ये अलग बात है कि वो विदेशी मसलों पे नहीं बोल पाते। यमुना प्रसाद शास्त्री की जो अंतर्दृष्टि थी, जो अंतर्ज्योति थी, वो किसी भी राजनेता से तब के और आज के भी नेताओं से ज़्यादा तीक्ष्ण थी। महाराज मार्तंड सिंह किसी कीमत पर राजनीति में नहीं आते, वो गैर राजनीतिक व्यक्ति थे, आचरण से भी, स्वभाव से भी। यमुना शास्त्री के बाद या यमुना शास्त्री के समकक्ष यदि कोई राष्ट्रीय स्तर में अपनी उपस्थिति दर्ज कराने वाला नेता हो सकता था तो वो जगदीश चंद्र जोशी थे। यमुना प्रसाद शास्त्री और मार्तंड सिंह दो ऐसी शख्सियत रहे जिन पर जातिवाद का जो है ठप्पा हम नहीं लगा सकते हैं।
एक दौर था जब रीवा विंध्य प्रदेश की राजधानी हुआ करता था, आज संभाग है। रीवा तब भी देश की राजनीति में वर्चस्व रखता था और आज भी उतनी ही अहमियत रखता है। रीवा लोकसभा ऐसी सीट है जिसका कभी कोई पैटर्न नहीं रहा। रीवा के वोटर्स ने कभी जाति तो कभी व्यक्तित्व तो कभी विकास के नाम पर वोट किए। इस लोकसभा ने लगभग हर पार्टी और उनके नेताओं को अपनी काबिलियत साबित करने का बराबर मौका दिया। रीवा संसदीय क्षेत्र ने ऐसे कई नेताओं को संसद तक पहुंचाया जो न तो शक्तिशाली राजनीतिक पृष्ठभूमि से रहे और न ही किसी बड़े परिवार से आते थे। रीवा ने प्रखर समाजवादी नेता स्वतंत्रता संग्राम सेनानी यमुना प्रसाद शास्त्री को सांसद चुना। यहाँ के मतदाताओं ने कभी कांग्रेस का तो कभी राम मनोहर लोहिया की विचारधारा से जुड़े नेताओं का साथ दिया तो बसपा के लिए पार्लियामेंट का दरवाजा खोला। जैसा कि हमने पहले भी कहा, रीवा का कोई पैटर्न नहीं रहा। यहाँ की राजनीति पेचीदा रही है। इसीलिए आइए वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक मामलों के विशेषज्ञ जयराम शुक्ल से जानते हैं रीवा लोकसभा का इतिहास।
पूरे देश में रीवा बड़ा महत्वपूर्ण रहा है और महत्वपूर्ण इसलिए रहा है कि विंध्य प्रदेश की राजधानी था और 1948 में बुंदेलखंड की 34 रियासत और 35वीं रियासत, रियासत ये रीवा मिलकर विंध्य प्रदेश बना और उसकी राजधानी रीवा बनी। तो 1952 का चुनाव इस नाते भी बहुत महत्वपूर्ण रहा क्योंकि एक प्रदेश की राजधानी का लोकसभा चुनाव था और उस चुनाव में राजभान सिंह तिवारी जो कि स्टालवार्ट पॉलिटिशियन थे कांग्रेस के और कांग्रेस के संस्थापकों में से एक थे। कांग्रेस के संस्थापकों में से कप्तान अवधेश प्रताप सिंह, राजभान सिंह तिवारी और यादवेंद्र सिंह, तीन लोगों को माना जाता है कि बघेलखंड की कांग्रेस की स्थापना इन्हों लोगों इन लोगों ने की। तो राजभान सिंह तिवारी पहले मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यहाँ हुए और कांग्रेस पार्टी से हुए। उस समय ऑब्वियसली पूरे देश में कांग्रेस की आंधी चल रही थी और वो चुनाव जीते हैं। और इसके बाद संतावन आते आते विंध्य प्रदेश का विलय हो गया और इस बीच में बड़ी घटनाएं हुई। बड़ी घटना ये हुई कि विंध्य प्रदेश के विलय के खिलाफ बड़ा आंदोलन चला और गोली तो 1950 में ही चल चुकी थी विंध्य प्रदेश के मर्जर के ख़िलाफ़, लेकिन समाजवादी आंदोलन पूरे पीक पर था और बावन से संतावन के बीच रीवा पूरे देश में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में समाजवादी आंदोलन के लिए जाना गया। उस समय के समकालीन साहित्य में भी रीवा को जगह दी। बहुत लोकप्रिय उपन्यास है धर्मवीर भारती का गुनाहों का देवता, उसमें भी रीवा के आंदोलन का जिक्र है। ये बड़ी दिलचस्प बात है। तो जयप्रकाश नारायण, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, आचार्य कृपलानी, आचार्य नरेंद्र देव जैसे बड़े नेताओं का प्रयोगशाला या प्रयोग भूमि रीवा बन चुका था और शायद इसी वजह से विंध्य प्रदेश का विलय भी कांग्रेस ने डेलिबरेटली किया, क्योंकि ऐसी कोई वजह नहीं थी कि विंध्य प्रदेश को भंग कर दिया जाए, सिवाय इसके कि नेहरू की बराबरी के जो नेता थे जयप्रकाश जी, लोहिया जी और आचार्य जी, कृपलानी जी, तो जब वो रीवा में होते थे तो उनके जुबान से जो भी वक्तव्य निकलते थे वो देश के अखबारों की सुर्खियों में रहते थे। यहाँ तक कि देश के बाहर के भी मीडिया कवर करती थी, क्योंकि सीधे नेहरू पर बात हुआ करती थी। तो इस तरीके से ये बावन और संतावन के बीच में जब विंध्य प्रदेश था तब रीवा की राजनीति चलती रही। 1957 में एक जब फिर से एक आम चुनाव हुआ संविधान लागू होने के बाद, तो एक बड़ी दिलचस्प बात ये हुई कि पंडित नेहरू ने अपने एक केयरटेकर को यहाँ चुनाव लड़ने भेजा। मैं मानता हूँ कि विंध्य प्रदेश के लोगों के साथ ये पंडित नेहरू का और कांग्रेस का सबसे बड़ा और सबसे भद्दा मजाक था कि शिवदत्त उपाध्याय, जो कि आनंद भवन के केयर टेकर थे, और प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में काम करते थे, उनको दिल्ली से यहाँ चुनाव लड़ने भेजा। और ये इलेक्टोरल डेमोक्रेसी का मजाक था कि प्रत्याशी यहाँ पे पर्चा भरने आया और फिर जीत का सर्टिफिकेट लेके चला गया और फिर दोबारा कब पैदा हुआ, नाइनटीन सिक्सटी टू में जब दोबारा चुनाव आए तो शिवदत्त उपाध्याय यहाँ दो बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कांग्रेस की ओर से थे। सिवाय उनके नाम के उनने क्या काम किया इस क्षेत्र के लिए ये पब्लिक नहीं जानती है, लोग नहीं जानते हैं। और सिवाय इसके कि वो नेहरू के, कुछ लोग कहते हैं नेहरू के बावर्ची थे, कुछ लोग कहते हैं कि उनके प्राइवेट सेक्रेटरी थे, कुछ लोग कहते हैं कि आनंद भवन के केयर टेकर थे, जो कोई भी थे लेकिन कोई पॉलिटिशियन नहीं थे, एक साधारण से आदमी थे, नेहरू के परिवार के चाकर थे। लेकिन इसके बाद बड़ा ये महत्वपूर्ण रहा कि जो विंध्य प्रदेश के निर्वाचित मुख्यमंत्री हुए पंडित शंभूनाथ शुक्ला, जब मध्य प्रदेश बना तो वो बहुत इम्पोर्टेंट पोजीशन में एज ए मिनिस्टर रहे, लगभग सभी मुख्यमंत्रियों की कैबिनेट में रहे उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सड़सठ तक, यानी कि दस बरस। वन मंत्री भी रहे, वित्त मंत्री भी रहे, रेवेन्यू मिनिस्टर भी रहे। तो पंडित शंभूनाथ शुक्ला को नाइनटीन सिक्सटी सेवन में यहाँ से लोकसभा चुनाव में उतारा गया। तो पंडित शंभूनाथ शुक्ला इनफैक्ट रहने वाले तो शहडोल के हैं, अमरपुर विधानसभा से वो चुनाव जीतते रहे हैं। उनका सीधे रीवा से सिर्फ इतना वास्ता था कि जब रीवा राजधानी था तो यहाँ के मुख्यमंत्री थे। लेकिन यदि विपक्ष की बात देखें तो इस दौरान समाजवादी ये सोशलिस्ट पार्टी महेंद्र सिंह और अच्छे लाल सिंह दो ओबीसी के बड़े नेता थे, तो इनको क्रमवार चुनाव लड़ाते रहे। लेकिन एक तथ्य शायद बहुत कम लोग जानते हैं और नई पीढ़ी के लोग तो बिल्कुल ही नहीं जानते कि 1957 में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने रीवा से अपनी एक महिला मित्र जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थी, रीना मित्रा, रीना मित्रा को यहाँ से सोशलिस्ट पार्टी की टिकट से चुनाव लड़ाया था। आ, लेकिन विपक्ष को सफलता नहीं मिली। जनसंघ का उदय हो चुका था लेकिन जनसंघ की यहाँ कोई खास उपस्थिति नहीं थी। एक बार Maniraj Singh member of parliament का चुनाव लड़े, बहुत कम वोट उनको मिले थे। समाज ये सोशलिस्ट पार्टी से अच्छे लाल सिंह और महेंद्र सिंह ये दो उम्मीदवार चुनाव लड़ा करते थे यहाँ से।
आ, लेकिन बहत्तर का चुनाव, उन्नीस सौ बहत्तर का चुनाव बहुत ही महत्वपूर्ण रहा देश के दृष्टिकोण से भी। इंदिरा जी ने राष्ट्रीयकरण, बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, खदानों का राष्ट्रीयकरण किया, वनों का राष्ट्रीयकरण किया और जो सबसे बड़ा ड्रेस्टिक डिसीजन उनका था राजाओं के प्रिवी पर्स बंद कर देने का, यानी कि जो पेंशन बंधी हुआ करती थी उन रियासतों की जो भारतीय संघ के साथ शामिल हो गए थे, उनके प्रिवी पर्स को, यानी कि पेंशन, वार्षिक पेंशन मिलती थी, उसको बंद कर दिया। तो पूरे देश भर के जो राजे रजवाड़े थे जिनको प्रिवी पर्स मिल रहा था, तो वो उत्तेजित हो गए और उसी उत्तेजना में जितने भी देश के राजे महाराजे थे सब चुनाव मैदान पे आ गए। सिंधिया घराना भी चुनाव मैदान पे आ गया, तो पन्ना के राजा भी चुनाव मैदान पे आ गए और रीवा के राजा मार्तंड सिंह भी चुनाव पर आ गए और निर्दलीय रूप से 1972 में चुनाव लड़ा और उनका चुनाव चिन्ह बरगद था। और न सिर्फ मार्तंड सिंह यहाँ से चुनाव लड़े, सीधी से उन्होंने अपने समर्थित प्रत्याशी राव रणबहादुर सिंह को, जो अर्जुन सिंह जी के बड़े भाई हैं, उनको लड़ाया और शहडोल से घनसाहब प्रधान को लड़ाया चुनाव, वो वनवासी आदिवासी नेता थे और तीनों सीटें जीती। सतना से राजा पन्ना जीते, नरेंद्र सिंह संभवतः। और तो कुल मिला के विंध्य प्रदेश में या विंध्य क्षेत्र की राजनीति में बड़ा भूचाल आया 1972 में और यहाँ से कांग्रेस को पहली बार बड़ा झटका लगा, सतना से भी और रीवा संभाग से भी। उस समय शहडोल रीवा संभाग में ही था। तो इसके बाद फिर कांग्रेस की कोशिशें हुई कि ये जो ताकतें हैं कांग्रेस को चुनौती देने वाली हैं निकट भविष्य में, इनको स्वयं में खुद में शामिल कर लिया जाए। तो इसी बीच इमरजेंसी आ गई, लेकिन ऐसे राजा रजवाड़ों को जो निर्दलीय चुनाव लड़कर पार्लियामेंट पहुंचे थे, कांग्रेस ने एन केन प्रकारेण अपने एजेंसियों के मार्फत उनको थ्रेट करके भी अपने साथ शामिल कर लिया और रीवा के राजा मार्तंड सिंह भी कांग्रेस से प्रभावित हो गए और कांग्रेस के समर्थन में खड़े हो गए। इमरजेंसी जब हटी तो 1977 में यमुना प्रसाद शास्त्री को विपक्ष के संयुक्त उम्मीदवार के रूप में सामने खड़ा किया गया और मार्तंड सिंह कांग्रेस पार्टी तो यहाँ से नहीं खड़ा हुई, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने यहाँ मार्तंड सिंह को अपने उम्मीदवार के रूप में समर्थन दिया और सूरज उगते हुए सूरज के चुनाव चिन्ह के साथ दोबारा मार्तंड सिंह यहाँ से खड़े हुए। पूरे देश में ये लड़ाई बड़ी दिलचस्प थी, क्योंकि इसको राजा और रंग के बीच में एक लड़ाई है ये कहकर प्रचारित किया गया था। यमुना प्रसाद शास्त्री ओजस्वी और तपस्वी राजनेता रहे और उनकी जोड़ का और उनके त्याग और उनके बलिदान, उनके ज्ञान का सानी उस समय देश भर में बिरले ही लोग थे। वो गोवा स्वतंत्रता संग्राम के अगुआ नेता रहे। विंध्य प्रदेश जब था उस समय भी वो उनकी प्रमुख भूमिका थी विंध्य प्रदेश के मसलों को लेकर। पूरे देश में उनकी ख्याति एक बहुत बड़े ट्रेड यूनियन लीडर्स के रूप में हो गई थी। हिंद किसान मजदूर पंचायत के वो राष्ट्रीय नेता थे, यानी कि पश्चिम बंगाल में भी यमुना प्रसाद शास्त्री की धाक थी, तो केरल में भी थी, तो पंजाब में भी थी। इस तरीके से उनका दो समानांतर कद बढ़ा, एक राजनीति में और एक ट्रेड यूनियन पॉलिटिक्स में। सरगुजा की जितनी भी खदानें हैं उसके हक की लड़ाई यदि किसी ने लड़ी तो वो यमुना प्रसाद शास्त्री थे। झगरा खान का जो एक बड़ा आंदोलन था, दिल्ली मार्च का, उसके जरिए वो पूरे देश में जाने गए। तो एक तरफ यमुना प्रसाद शास्त्री थे और एक तरफ मार्तंड सिंह थे, और इस लड़ाई को देश और देश के बाहर के मीडिया ने राजा और रंग के बीच लड़ाई के रूप में प्रचारित किया। चुनाव आया और लोकसभा में अप्रत्याशित रूप से यमुना प्रसाद शास्त्री विजयी घोषित हुए और ये खबर बीबीसी लंदन से भी ब्रॉडकास्ट हुई तो वॉइस ऑफ अमेरिका से भी ब्रॉडकास्ट हुई। शास्त्री जी गोवा आंदोलन में चूँकि नेत्र अपनी गंवा चुके थे, एक नेत्र तो उनकी गोवा आंदोलन में जा चुकी थी और दूसरी आंख सन चौहत्तर में चली गई, दूसरे आंख की ज्योति बचाई नहीं जा सकी। तो एक कौतुक ये भी था कि जिन्हें दिखाई नहीं देता, जिनकी नेत्र ज्योति जा चुकी है, ऐसा शख्स पार्लियामेंट में जा रहा है। बहुत लोगों ने उसको बड़े निगेटिव तरीके से एक नैरेटिव खड़ा करने की कोशिश की, एक नेत्रहीन ने एक राजा को हरा दिया। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि यमुना प्रसाद शास्त्री की जो अंतर्दृष्टि थी, जो अंतर्ज्योति थी, वो किसी भी राजनेता से तब के और आज के भी नेताओं से ज़्यादा तीक्ष्ण थी और ज़्यादा प्रकाशित करने वाली थी। एक चीज़ और ध्यान रखना चाहिए, जब यमुना प्रसाद शास्त्री की बात करते हैं तो आज हम right to information, right to job, right to education, जितने भी मूलभूत मनुष्य और नागरिकों के अधिकार की बात है, यमुना प्रसाद शास्त्री ने पार्लियामेंट में अशासकीय संकल्प प्रस्तुत करके इसको ध्यान आकर्षित किया था। कालांतर में मनमोहन सिंह ने right to information, right to education, right to job और ये इस तरीके की चीज़ों को कानून के रूप में सामने लाया। तो एक बहुत बड़ा योगदान यमुना प्रसाद शास्त्री का इस दृष्टि से भी है और इस दृष्टि से भी है कि आज हम बाण सागर, जिसके माध्यम से पूरा विंध्य क्षेत्र की भूमि शस्य श्यामला है और हरी भरी है और अच्छी खेती हो रही है और उन्नति हो रही है, उस बाण सागर की परिकल्पना करने वाले, परिकल्पना को मूलभूत जामा पहनाने वाले भी यमुना प्रसाद शास्त्री थे। मोरारजी भाई देसाई जो प्रधानमंत्री थे उनको लेके आए और उसका शिलान्यास बाण सागर में हुआ। इसके बाद ललितपुर सिंगरौली रेल लाइन जिस पे काम चल रहा है, लक्ष्मी नारायण नायक टीकमगढ़ के सांसद थे और यमुना प्रसाद शास्त्री रीवा के सांसद थे। इन दोनों ने मिल के बुंदेलखंड और बघेलखंड को जोड़ने के लिए इस परियोजना की परिकल्पना की थी और इसका शिलान्यास भी करवाया था। तो इस तरीके से यमुना प्रसाद शास्त्री का 77 में योगदान था। 1980 में महाराज मार्तंड सिंह फिर से चुनाव जीते और मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनी, अर्जुन सिंह जी मुख्यमंत्री बने और बड़ा रिकॉर्ड था मार्तंड सिंह जी को लेके। वो अध्ययनशील व्यक्ति थे और निष्प्रिय थे। राजनीति में वो बाई एक्सीडेंट आए। मुझे लगता है कि यदि प्रीवी पर्स बंद नहीं हुआ होता, उनके अधिकारों के साथ छेड़छाड़ नहीं की गई होती, तो महाराज मार्तंड सिंह किसी कीमत पर राजनीति में नहीं आते। वो गैर राजनीतिक व्यक्ति थे, आचरण से भी, स्वभाव से भी दैव दैवी आभा वाले व्यक्ति थे और उनका किसी से कोई राग द्वेष रहता नहीं था। लेकिन 1980 में वो कांग्रेस की टिकट पे लड़े, उन्नीस सौ चौरासी में फिर कांग्रेस की टिकट से जीते। तो कुल मिलाकर संतावन से बावन से लेके और चौरासी तक का यही राजनीतिक सफ़र रहा जिसको हम इस तरीके से रेखांकित कर सकते हैं।
रीवा संसदीय क्षेत्र से एक ऐसा सांसद चुना गया जिसकी ख्याति राष्ट्रव्यापी रही, जिसने right to education, right to information जैसे अधिकार हमें दिए। लेकिन यमुना प्रसाद शास्त्री के बाद रीवा की जनता को कोई ऐसा सांसद नहीं मिला जिसने देश की राजनीति में अपनी धमक जमाई हो।
और देखिए, एक तो राजनीतिक दल जिनको फील्ड करता है, जिनको चुनाव में उम्मीदवार के रूप में खड़ा करता है, वही चुन के जाते हैं। अब ये उनका व्यक्तित्व कितना छोटा कितना बड़ा है, ये उस व्यक्ति पर निर्भर करता है। और बात सही बात तो ये है कि उन्नीस सौ चौरासी तक आते आते कोई ऐसा बड़ा व्यक्तित्व रह नहीं गया यहाँ पर। और एक बार कोशिश की गई थी श्रीनिवास तिवारी जी को भी 91 में चुनाव की टिकट कांग्रेस पार्टी ने दी थी, वो भी एक बड़े कद्दावर नेता थे। यमुना शास्त्री के लगभग बराबरी कद के नेता थे। शास्त्री जी की तो यद्यपि धमक पूरे देश में थी, लेकिन श्रीनिवास तिवारी को मध्य प्रदेश का बच्चा बच्चा जानता है, तो वो भी 91 में चुनाव नहीं जीत पाए। तो इस तरीके से एक तो प्रत्याशियों के चयन में भी गड़बड़ियाँ होती रही हैं और ऐसे व्यक्तित्व व्यक्तित्वों का लोप होता गया। एक व्यक्तित्व थे जगदीश चंद्र जोशी, तो वो कांग्रेस पार्टी में थे और जब इमरजेंसी लगी और इसके बाद वो जनता पार्टी में चले गए और धीरे धीरे राजनीति से रिलीवेंट हो गए। यमुना शास्त्री के बाद या यमुना शास्त्री के समकक्ष यदि कोई राष्ट्रीय स्तर में अपनी उपस्थिति दर्ज कराने वाला नेता हो सकता था तो वो जगदीश चंद्र जोशी थे, जिसको किसी राजनीतिक दल ने उन पर भरोसा व्यक्त नहीं किया।
रीवा लोकसभा सीट से 1950 से लेकर अब तक ट्रेडिशनल कास्ट पॉलिटिक्स देखी गई है। यहाँ से सिर्फ ब्राह्मण, क्षत्रिय, पटेल उम्मीदवार ही चुनाव जीतकर संसद पहुँचे हैं। 1990 तक यानी यमुना प्रसाद शास्त्री और मार्तंड सिंह के समय तक जातिवाद का ठप्पा नहीं लगा था।
यमुना प्रसाद शास्त्री तक, यानी 89 में यमुना प्रसाद शास्त्री जनता दल की टिकट पे जीते गए, जीते। यमुना प्रसाद शास्त्री और मार्तंड सिंह दो ऐसी शख्सियत रहे जिन पर जातिवाद का जो है ठप्पा हम नहीं लगा सकते हैं। ये एक सर्व मतलब सर्व समाज के ये नेता थे, सर्वजन के नेता थे ये। इससे पहले भी मतलब शंभुनाथ जी तो कांग्रेस की कृपा से चुनाव जीते और एक उनका बड़ी पृष्ठभूमि थी। उस तरीके से वो जैसा मैंने कहा कि वो नेहरू के care taker S D Upadhyay, Shivdutt Upadhyay भी कांग्रेस की कृपा से जीते, लेकिन यमुना प्रसाद शास्त्री जनता की कृपा से जीते और जनता की कृपा से जीतने वाले फिर दूसरे नेता सामने नहीं आ सके, क्योंकि 89 के बाद जब विश्वनाथ प्रताप सिंह की सरकार यानी कि जनता दल की सरकार केंद्र में बनी तो उसने पूरे समाज को बांट के रख दिया। इसी बीच पचासी छियासी में बहुजन समाज पार्टी का, बीएसपी का उदय हो गया। काशी राम ने भी प्रयोग भूमि रीवा को बनाई।
पूरे देश में यदि बीएसपी ने सबसे ज़्यादा फोकस किया तो रीवा में किया, तो रीवा इस दृष्टि से बड़ी अद्भुत जगह है, यानी समाजवादियों ने भी इसे अपनी प्रयोग भूमि बनाई। तो जातीय राजनीति के लिए माने समाजवाद का बिल्कुल एंटी टेस्ट है जातिवाद। समाजवाद में जहाँ जातियों की कोई गुंजाइश नहीं है, जातिवाद की कोई गुंजाइश नहीं है, वहीं उसी भूमि पर जातिवाद की गुंजाइश वाली एक पॉलिटिक्स शुरू हुई, बीएसपी की पॉलिटिक्स शुरू हुई। काशीराम मायावती ने यहाँ पे फोकस किया और उसका परिणाम निकला। 89 में जब मार्तंड यमुना प्रसाद शास्त्री जब चुनाव जीते तो उनके मुकाबले में यदि एक विधानसभा रामपुर की बघेलान उस समय शामिल हुआ करती थी, उसको छोड़ दें तो कांग्रेस का उम्मीदवार तीसरे नंबर पे था, दूसरे नंबर पे यहाँ पे बीएसपी का उम्मीदवार था बिमला सोंधिया, यानी कि रीमा की रानी 89 में कांग्रेस की उम्मीदवार थी तो वो तीसरे नंबर पे थी। तो एक जाति, प्रचंड जातिवाद का जो उदय हुआ वो 89 तक हो चुका था और तब तक यहाँ की राजनीति में मार्तंड सिंह भी हार चुके थे, यानी कि राजा भी हार चुके थे और रानी भी हार चुके थे। और 1891 के बाद तो रीवा लोकसभा की पूरी तासीर ही बदल गई।
1999 के बाद कांग्रेस का कोई भी उम्मीदवार रीवा से चुनकर संसद नहीं पहुंचा। बीते दो विधानसभा में भी रीवा से कांग्रेस का सुपड़ा लगभग साफ रहा है। क्या इस चुनाव में रीवा में कांग्रेस का कोई स्कोप बचा है? आइए जयराम शुक्ल से ही जानते हैं।
कांग्रेस बहुत पीछे हो चुकी है, तो ये विधानसभा के चुनाव बताते हैं और कांग्रेस बिल्कुल दिग्भ्रमित स्थिति में है, उसका वोट बैंक बिखर गया है, कोई कोर वोट बैंक उसके पास बचे नहीं। विधानसभा एक बड़ी ताकत देता है, विधानसभा का चुनाव एक बड़ी ताकत देता है और विधानसभा के चुनाव में कांग्रेस पार्टी जिस तरीके से बिखर गई, अब ऐसा लगता ही नहीं कि किस चेहरे को वो सामने लाएंगे, फील्ड करेंगे। जनता के बीच में भी ऐसी कोई लहर नहीं है, ऐसा कोई आक्रोश नहीं है भारतीय जनता पार्टी की सरकार को लेकर। तो कांग्रेस पार्टी के लिए प्रत्याशी तय कर पाना एक टेढ़ी खीर है और प्रत्याशी तो किसी को भी खड़ा कर सकते हैं, लेकिन ऐसा प्रत्याशी जो ईंट से ईंट बचा बजा दे, जो अच्छी टक्कर दे, इस तरीके के उम्मीदवार को तलाशने में थोड़ी मुश्किल तो जानी है इस बार।
भारतीय जनता पार्टी ने रीवा से जनार्दन मिश्रा को तीसरा मौका दिया है। इस पर जयराम शुक्ल क्या कहते हैं, आइए जानते हैं।
जनता तो हमेशा चाहती है कि उसको एक अच्छा उम्मीदवार मिले आ, आ, और जो उसकी बात को विद्वता विद्वत तरीके से पार्लियामेंट पे रखे और उसका सांसद के नाम से ही जनता और उस पार्लियामेंट क्षेत्र, पार्लियामेंट सीट का भी नाम होता है। तो वो अब स्थिति पूरी तरीके से देखिए, जो आला कमान की संस्कृति है वो सभी राजनीतिक दलों में, कांग्रेस पार्टी में भी, बीजेपी में भी, हर जगह हो गई है। जनता की राय बहुत मायने रखती नहीं है और जो पॉलिटिशियंस हैं वो अपने पर्सनालिटीज़ को भी इतना डाइवर्सिफाई नहीं कर सकते। यदि हम जनार्दन मिश्र की बात करें जो पिछले दो बार से हमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो उनमें कोई बुराई, कोई कमी है नहीं। एक कॉमन मैन की के रिप्रेजेंटेटिव है और हमको चाहिए कौन? हमको एक कॉमन मैन ही चाहिए जो हमारा रिप्रेजेंट करे। अब ये अलग बात है कि वो विदेशी मसलों पे नहीं बोल पाते या इकोनॉमी पे वो उस तरीके से विशेषज्ञता के साथ नहीं बोल पाते या और भी अफेयर्स पे उतने अच्छे तरीके से, जितने अच्छे तरीके से यमुना प्रसाद शास्त्री दुनिया भर के मुद्दे रखते थे, नहीं रख पाते। लेकिन एक बड़ी बात यह है कि वो कॉमन मैन के चेहरा तो हैं पार्लियामेंट में जाके, तो भारतीय जनता पार्टी ने यदि उस चेहरे पर भरोसा जताया है तो मुझे लगता है कि पब्लिक को ऐसा नेता चाहिए जिसमें उसकी अपनी छवि दिखे, यानी जनता जिसमें अपनी छवि को महसूस करे, ऐसा नेता चाहिए। ऐसा हर वोटर यही चाहता है।
तो ये रहा रीवा लोकसभा का इतिहास। इससे पहले हमने सीधी लोकसभा क्षेत्र का गणित आपको बताया। अब होगी शहडोल लोकसभा की बात। हमारे अगले वीडियो का इंतजार करिएगा।